हम है रैड निटवर्क हम करते हैं जन की बात नमस्कार रैड निटवर्क में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ योगेश चक्रवर्ती कहते हैं माहौल माकूल हो तो छोटे बड़े की परवाह कौन करता है ये बात LGBT अध्यक्छ राम विलास पाशवान और भारत्य जन्ता पाठी के संबंदों को लेकर फिट बैटती है सिट बटवारे को लेकर भले ही दोनों दलों के बीच सहमती बन गई हो लेकिन सहमती बनने से पहले ही राम बिलास पासवान ने बीजेपी को अपनी ताकत का अहसास करा दिया जो बीजेपी विधान सवाचुनाव से पहले सहयोग्यों को सम्मान जनक सीट देने की बात करती दिख रही थी वो कुश्वाहा के जाने के बाद पासवान को मनाने में जुट गई बिहार में इंडिये के लिए कई मुश्किल है जहां जेडियू को बड़ा भाई मान लेने के बाद भी गठवन्न का नित्रित्व कर रही बीजेपी के लिए जंग आसान नहीं है बिधान सवा चुनाब के नतीजों के बाद अब इंडिये के लिए अपने बोट बैंक को बरकरार रखने की कठीन चुनौती आन पड़ी है पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट के अनुसूची जाती कानून में संसोधन के बाद दलित बिरोधी सरकार होने के आरोप जेलराई बीजेपी को अगले चुनाब में दलित बोट छिटकने के आसार हैं ऐसे वक्त में दलित नेताओं के तेवर उसे और परिसान कर रहे हैं मांजी और कुषवाह के जाने और आरपी आई के रामदास अठालवे की बयान बाजी ने उसकी परिशानी को और भी बढ़ा दिया अब बीजेपी फिलहाल कोई जोकिम नहीं लेना चाहती इसलिए पासवान को किसी भी हाल में खोना नहीं चाहती उपेंद्र कुषवाह के इंडिये से जाने के बाद पासवान की अहमियत बढ़ी है यहीं वज़ा है कि पासवान ने दवाब बनाकर साथ सीटों की मांग रखी फिलहाल जो सहमती बनी है उसके मताबिक बीजेपी और जेडियो 17-17 सीटों पर एलजेपी 6 सीट पर चुनाब लड़ेगी इसके अलाबा राम बिलास पासवान राज सवा जाएंगे एक तरह से पासवान की बात अमिशाह ने माल ली और नितीश को भी इससे इतराज नहीं है याद किजिए पिछले दिनों पासवान और नितीश कुमार की मुलाकात सुर्खियों में रही ऐसा कहा जाने लगा था कि नितीश कुमार और राम बिलास पासवान कोई खिचड़ी पका रहे हैं सीट बटवारे के लिए बनाई गई दवाफ की या खिचड़ी भले ही राम बिलास पासवान के लिए स्वादिष्ट हो लेकिन बीजेपी को यह फिका ही लग रहा होगा साल 2014 के लोग सवाद चुनाब में लोग जन्सक्ती पाटी ने साथ सीट पर चुनाब लड़ा था जिसमें उसे चाथ सीट पर सफलता हाथ लगी थी हालाकि इस बार के हालात पिछले चुनाब जैसे नहीं हैं मोदी लहर की हवा निकल चुकी है सत्ता विरोधी लहर भी असर करती दिख रही है तेजस्बी ने अपनी मेनत से जवरदस्त मौजूदगी दर्ज कराई है खुद पासवान समाज में भी लोग जन्शक्ति पाटी को लेकर नाराजगी की खबरे आई है यहीं नहीं राम विलास पासवान की खराब सेहत भी काम बिगार सकती है चुनाब परचार में इसका असर पड़ सकता है ऐसे में पासवान के साथ साथ इंडिये की भी राह आसान नहीं होगी पासवान समाज की बात करें तो बिहार में पासवान समाज का खास असर है बिहार में करिव साथ फिस्दी पासवान बोट है पिछले लोग सबाद चुनाब में लोग जनशक्ती पाती को 6.4 फिस्दी बोट मिले थे ऐसे में पासवान से इंडिये को फाइदा हो या ना हो लेकिन अब राम बिलास पासवान बीजेपी के लिए जरूरी भी हो गए हैं और मजबूरी भी बन गए हैं आप हमें लाइक करें सबस्क्राइब करें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आपको हमारी ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जाहिंद आप देख रहे हैं रेड नेटवर्क आपसे गुजारिश है यूटूब पर रेड नेटवर्क से जुड़ने के लिए इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें सब्सक्राइब बटन के साथ ही घंटी बनी हुई है उस पर जरूर क्लिक करें ताकि जब भी हम नया वीडियो अप्लोट करें आपको तुरंत इसकी जानकारी मिल जाए और आप लगातार जुड़े रहें रेड नेटवर्क के साथ